अगर आप फिट रहेंगे तो उम्र के किसी भी पड़ाफ पर हिट हो सकते हैं रतलाम जिले में 75 साल का एक बुज़ुर्ग पहलवान वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने की तैयारी कर रहा है कैसे इस रिपॉर्ट में देखिए 75 साल के पपा पहलवान की रगों में लहू नहीं लुहा दोड़ता है पपा पहलवान 75 वसंद देख चुके हैं लेकिन इन में आज भी गजब की पुटी है सीने में बड़े से बड़े पहलवान को धूल चटाने का फॉलाद बाकी है जिस उम्र में लोग उमीद हार जाते हैं उम्र के उसी पढ़ाओ पर पपा पहलवान वर्ल रिकॉर्ड बनाने निकले हैं अखाडों में कईयों को धूल चटा चुके पपा अब फिर नए दाओं से नए जूस से काम्याभी की नई इबारत लेखना चाहते हैं निमच जिले के रहने वाले नौर मुहमद उर्फ पपा पहलवान के चेहरे पर जूरियां उम्र का तकाजा करती है लेकिन पपा पहलवान का ये दाओं देखिए 25 साल के लड़के पर भी ये दाओं फारी पड़ेगा पपा एक साथ बिना रुके बिना ठके कई पुसप कर लेते हैं 75 साल के बुजर्ग पहलवान का ये जोश बच्चों के लिए किसी प्रिणा से कम ही 90 से अंकल को देखके बना चाहूंगा के वह इतली बड़ी उमर के भी वो मिन्स इतनी मेहनत करते हैं गवाल इतली ताकतवर है और उनकी फिटनेस बहुत अच्छी है मैं चाहता हूं कि मैं भी बड़े होके इतली ताकतवर बना रहूं, मैं यसा ही हूं नूर मुहम्मद आजकल रतलाम में एक साथ हज़ार पुशप लगाने की ट्रेनिंग ले रहे हैं पपा पहलवान इसमें काफी हद तक काम्याब भी हो चले हैं 75 साल की उमर में ऐसा होसला देखकर उनके नए गुरू भी हैरान है पपा पहलवान पहले से ही प्रियास करते हैं और यह हमारी मार्शलाट के निमत जो ब्रांच है उसमें जुड़े हैं यह अमेद गर के मेरे जो असिस्टेंट वाँ ट्रेनिंग देते हैं उनसे 75 साल के पपा पहलवान अगले महीने लिमका बुक अफ वर्ल रिकोर्ड में अपना हाथ आजमाना चाहते हैं मिशन दुनिया जीतने का है जिसके लिए पपा के पास जुनून भी है और जोश भी चंदर शेकर सुलाई की इंडिया 24-7 रत्लाव